के बिल्कुल।
जनहित में law Of Attraction की शक्ति और उसके उदाहरण। Law Of Attraction क्या है? Law Of Attraction एक ऐसी सिद्धांत है जो कहता है कि हम अपनी सोच, विश्वास और भावनाओं के आधार पर अपनी जिंदगी में घटनाओं और परिणामों को आकर्षित करते हैं। इसे सरल शब्दों में समझा जाए तो आपकी सोच और विचार जिन चीजों पर केंद्रित होती हैं, वही आपकी वास्तविकता में घटित होती हैं। कैसे काम करता है law Of Attraction? इस सिद्धांत के अनुसार अगर आप सकारात्मक सोचते हैं तो आप सकारात्मक चीजों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। इसी तरह अगर आपकी सोच नकारात्मक होती है तो नकारात्मक घटनाएं आपकी जिंदगी में घटित हो सकती हैं। उदाहरण एक, स्वास्थ्य का आकर्षण। यदि कोई व्यक्ति खुद को स्वस्थ और फिट मानता है, अपनी सोच में विश्वास करता है कि वह स्वस्थ रहेगा और इसके अनुसार आहार, व्यायाम और जीवन शैली अपनाता है, तो वह व्यक्ति वास्तव में स्वस्थ रहता है। इसकी विपरीत स्थिति में अगर कोई व्यक्ति निरंतर बीमारी और कमजोरी के बारे में सोचता है तो वह अधिक बीमार महसूस करने लगता है। दो, सफलता का आकर्षण। एक छात्र जो परीक्षा में सफल होने की उम्मीद रखता है, इसके लिए मेहनत करता है और हमेशा अपने सफल होने की कल्पना करता है, वह अंततः अच्छे अंक प्राप्त करता है। इसकी तुलना में जो छात्र हमेशा असफलता के बारे में सोचता है और तैयारी में विश्वास नहीं रखता, उसके परिणाम अपेक्षानुसार नहीं होते। तीन, धन का आकर्षण। अगर कोई व्यक्ति मानता है कि वह जीवन में धन और समृद्धि को आकर्षित कर सकता है और इसके लिए वह योजनाबद्ध तरीके से काम करता है, तो वह व्यक्ति वास्तव में आर्थिक रूप से सफल हो सकता है। वहीं अगर किसी के विचार गरीबी, कर्ज या आर्थिक समस्याओं पर केंद्रित होते हैं, तो उसे ऐसी ही स्थिति का सामना करना पड़ता है। क्या आप इसे आजमा सकते हैं? इस सिद्धांत का सबसे सरल तरीका यह है कि आप अपने विचारों को सकारात्मक दिशा में मोड़ें। अपने लक्ष्यों की स्पष्ट कल्पना करें, उन पर विश्वास करें और उन्हें प्राप्त करने के लिए उचित कदम उठाएं। इसके साथ ही अपनी सोच से नकारात्मक विचारों को दूर करें और सकारात्मकता को जीवन में प्रवेश करने दें। निष्कर्ष, law Of Attraction एक अत्यंत शक्तिशाली सिद्धांत है जिसे जीवन में सकारात्मक परिवर्तन लाने के लिए उपयोग किया जा सकता है।
यह हमें सिखाता है कि हमारी सोच की शक्ति अनंत है और यदि हम इसे सही दिशा में मोड़ते हैं तो जीवन में किसी भी लक्ष्य को प्राप्त किया जा सकता है। आशा है कि आप इस सिद्धांत को अपनाकर अपने जीवन को बेहतर बना सकेंगे।